नमस्कार छात्रों, मेरे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम स्कूलों के बारे में देखते हैं कि जयपुर से क्या समाचार हैं। स्कूल अनलॉक होने के आसार, 9वीं से 12वीं तक के विद्यार्थियों के लिए नवंबर में खुल सकते हैं स्कूल। जीरो सेशन से 25 लाख विद्यार्थियों को नुकसान। स्कूल खोलने को लेकर शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने किया मंथन। टेस्ट, अर्धवार्षिक परीक्षा, वार्षिक परीक्षा के स्थान पर एक ही परीक्षा की कवायद। तो अब की बार विद्यार्थियों के लिए खुशखबर है, खुशखबरी है कि एक ही परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। प्रदेश में नवंबर माह में नवंबर माह से 9वीं से 12वीं तक के विद्यार्थियों को एक या दो दिन छोड़कर स्कूल बुलाया जा सकता है। इसके बाद अन्य कक्षाओं के लिए भी धीरे धीरे स्कूलों को खोला जा सकता है। प्रदेश में स्कूल खोलने को लेकर बुधवार को शिक्षा विभाग के अधिकारियों की बैठक हुई। इसमें सामने आया कि जीरो सेशन करने की नौबत नहीं आए। इसके लिए बच्चों की पढ़ाई होना जरूरी है, इसलिए विभाग गाइडलाइन तैयार करे। अधिकारियों को अधिकारियों का मानना था कि जीरो सेशन करने से 9वीं से 12वीं तक के 25 लाख विद्यार्थियों को नुकसान होगा, इसलिए जीरो सेशन विद्यार्थियों के हित में नहीं है। बैठक में अन्य राज्यों में स्कूलों की स्थिति पर भी चर्चा हुई। इसके साथ ही स्कूल खुलने पर सिलेबस कम करने और परीक्षाओं को लेकर भी चर्चा की गई। अब पूरे मामले की रिपोर्ट तैयार कर सरकार को भेजी जाएगी। इसके बाद स्कूल खुलने को लेकर अंतिम निर्णय होगा। कक्षा 9वीं से 12वीं तक के विद्यार्थियों के लिए यह हो सकती है गाइडलाइन। बोर्ड कक्षाओं का पाठ्यक्रम कम कर दिया जाए, इस पर कवायद शुरू हो गई है। 9वीं से 12वीं तक के विद्यार्थियों को नवंबर से स्कूल बुलाया जाए। अब तक पढ़ाई के जितने कार्य दिवस कम हुए हैं, इसकी कुछ हद तक भरपाई के लिए बोर्ड परीक्षा का आयोजन देरी से किया जाए। शीतकालीन अवकाश की अवधि को घटा दिया जाए। अगले साल मार्च के बजाय अप्रैल या मई में बोर्ड परीक्षा का आयोजन कर लिया जाए। जून में परिणाम जारी कर दिया जाए। पहली से आठवीं तक के बच्चों को दिसंबर में बुलाया जा सकता है स्कूल। दिसंबर से आठवीं के बच्चों को स्कूल बुलाया जाए। अन्य कक्षाओं के बच्चों को भी धीरे धीरे बुलाया जाए। टेस्ट, अर्धवार्षिक परीक्षा, वार्षिक परीक्षा के स्थान पर एक ही परीक्षा ले ली जाए, उसी के आधार पर बच्चों को प्रमोट किया जाए। अलग से वर्कबुक बनाई जाए। इस वर्कबुक के आधार पर छोटे बच्चों की पढ़ाई करा ली जाए और उसी आधार पर परीक्षा ले ली जाए। तो ये थे आज के स्कूलों से जुड़े हुए समाचार। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।